LIC जिसकी हो चुकी है लिस्टिंग, एक बार समझ ले, इश्यू प्राइस अपनी जगह है, लिस्टिंग अपनी जगह है और वैल्यूएशंस अपनी जगह है। LIC के वैल्यूएशंस कैसे हैं दूसरी अंतर्राष्ट्रीय इंश्योरेंस कंपनियों के मुकाबले में, सस्ते, महँगे या बराबर, जिससे आप एक अंदाजा लगा सकते हैं कि आपके पास अगर आपने आईपीओ में पैसा लगाया, आपको अलॉटमेंट मिला है, तो उसका क्या वैल्यू होना चाहिए। वरुण दुबे हमारे साथ तैयार है इस वक्त LIC के वैल्यूएशंस को लेकर और उन वैल्यूएशंस को दूसरी अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों के साथ कंपेयर करके बताएँ वरुण।
डेफिनेटली अनिल जी, तो हमने तो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय दोनों कंपनियों से कंपेयर किया और ये हमने 949 के रेट पे कंपेयर किया था जो कि इशू प्राइस था। अगर वहाँ से अगर आप देखेंगे तो 5% और नीचे है, तो उस लिहाज से तो वैल्यूएशन और सस्ते हो जाते हैं। सबसे पहले जो इंडियन कंपनीज है H D F C life, S B I life, I C I C I Pru, इनके साथ अगर मैं इनको कंपेयर करूंगा तो एच डी एफ सी लाइफ अगर आप देखेंगे तो 4 के आसपास के market cap to Indian embedded value पे ट्रेड करते हैं। S B I life 2.8, I C I C I Pru 2.4, LIC को अगर आप देखेंगे 1.1 के आसपास था 949 के रेट पे, अगर वहां से 5% नीचे आ चुका है तो आप समझिए करीब 1 या 1.05 के आसपास ट्रेड कर रहा है, यानी कि काफी सस्ता है। बाकियों से अगर आप देखेंगे और सबसे हाईएस्ट लेवल पे जो एच डी एफ सी लाइफ है उससे तो ये एक चौथाई वैल्यूएशन पे ट्रेड करता है। वीएनबी मार्जिन अगर आप देखेंगे तो नो डाउट इस कंपनी के कम है, लेकिन उसके कुछ अलग इश्यूज है जो कि कंपनी ऑलमोस्ट बढ़ाने की कोशिश कर रही है। सॉल्वेंसी रेशियो के लिए ऐसे देखेंगे तो अच्छी खासी सॉल्वेंसी इस कंपनी के पास है, करीब 1.83 के आसपास। अब ग्लोबल पीएस से कंपेयर करते हैं तो दुनिया भर में जितनी भी कंपनियां हैं उनमें केवल चाइना की दो कंपनियां हैं, चाइना लाइफ इंश्योरेंस और पिंग एन इंश्योरेंस, जो कि 0.5 या 0.2 के आसपास market cap to embedded value पे ट्रेड करती है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो जितनी कंपनीज है अब तक एक्सा जो है वो भी महंगी हो चुकी है क्योंकि वो 1.1, 1.2 के आसपास ट्रेड करती है। एआईए, ज्यूरिख इंश्योरेंस, अलायंस, इन सबको अगर आप देखेंगे तो 1.1 से 1.9 के आसपास के market cap to embedded value पे ट्रेड करते हैं। उस लिहाज से अगर आप देखेंगे तो LIC सिर्फ इंडिया का नहीं दुनिया का सबसे सस्ता इंश्योरेंस स्टॉक अब बन चुका है।
ओके, दुनिया का सबसे सस्ता स्टॉक है LIC, ये है आपके लिए इंश्योरेंस कंपनियों के लिहाज से देखा जाए। लेकिन चलिए, लिस्टिंग आज 5% नीचे इस वक्त ट्रेड करता हुआ दिख रहा है 900 के आसपास। ये है आपके लिए LIC को लेकर वैल्यूएशन। तो वैल्यूएशन के लिहाज से तो कंफर्ट है, लेकिन वही है कि पहले दिन जो मैं कह रहा था दो से डेढ़ दो हजार करोड़ की बाइंग चाहिए, क्योंकि इंस्टीट्यूशन तो नेचुरली लॉन्ग टर्म के लिहाज से लगाते हैं तो उनकी सप्लाई तो होगी नहीं, लेकिन रिटेल एचएनआई कैटेगरी के लोग हैं, पॉलिसी होल्डर कैटेगरी के लोग हैं जो शॉर्ट टर्म मुनाफा देखना चाहते हैं, वो देखने बहुत लोग देखना भी चाहते हैं, गलत भी नहीं है। तो उन लोगों की तरफ अच्छा, कभी कभी तो अलॉटमेंट मिलता है, बाकी तो मिलता भी नहीं है, तो जहां मिला है वहां अगर थोड़ा मुनाफा मिल जाए तो ये एक इच्छा सबकी रहती है। तो I think उसी लिहाज से आप थोड़ा दबाव रिटेल की तरफ से आते हुए इस वक्त।